नमस्कार। झारखंड में कोरोना से मौत शुरू, पुलिसकर्मियों के लिए खास निर्देश जारी। झारखंड में पिछले दो तीन दिनों से कोरोना वायरस के बढ़ रहे संक्रमण ने पुलिस की चिंता बढ़ा दी है। बता दें, पुलिस के समक्ष बाजार व भीड़ भाड़ वाले इलाके में शारीरिक दूरी का पालन कराने के साथ साथ खुद को भी संक्रमण से बचाने की चुनौती है। इसे लेकर उन्हें विशेष सतर्कता के साथ ड्यूटी का पालन करने को कहा गया है। आपको बता दें कि राज्य में कुल सतहत्तर सौ पैंसठ पुलिस पदाधिकारी और पुलिसकर्मी संक्रमित हुए थे। इनमें से तैंतालीस की जान भी चली गई है। उधर झारखंड में कोरोना से मौत शुरू हो गई है। बता दें कि बुधवार को कोरोना से एक मरीज की मौत हो गई है। बुधवार को जहां तैंतीस लोग स्वस्थ हुए हैं, वहीं पंद्रह नए मरीज भी मिले हैं। जो रांची से चार, खूंटी लोहरदगा, पूर्वी सिंहभूम से दो दो, देवघर, धनबाद, हजारीबाग, कोडरमा, रामगढ़ से एक एक नए मरीज मिले हैं। बता दें झारखंड में कुल मौत की संख्या इक्यावन सौ बत्तीस है, वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या दो सौ सत्रह है। भारत में पैंतीस हज़ार दो सौ आठ नए केस मिले हैं, जिसका साठ प्रतिशत मरीज सिर्फ केरल में इक्कीस हज़ार छः सौ तेरह मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख इकसठ हज़ार चार सौ पचास है। जानकारी के लिए आपको बता दें, झारखंड में तीसरी लहर को देखते हुए रेलवे ने अस्पताल में हर बेड पर पाइप से ऑक्सीजन सप्लाई की व्यवस्था के साथ साथ अस्पताल में सेंट्रल ऑक्सीजन प्लांट लगाने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। बताया गया कि सितंबर के अंत तक यह कार्य पूरा हो जाएगा। वहीं अस्पताल प्रबंधन ने एक वर्ष के लिए डेडिकेटेड कोविड एम्बुलेंस किराए पर लिया है। धन्यवाद। ऐसे में हमें आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं कि आप तीसरी लहर को देखते हुए कितना सतर्क हैं, सरकारी गाइडलाइन का पालन कर रहे हैं या नहीं। Thank you.